दोस्तों चलिए आपर बात करेंगे इसी एस T10 रोमानिया जो खेला जाएगा B.A.N. भर्षे T.R.A. के बीच खेला जाएगा देखो दोनों टीम T10 खेलने का अनुभाव है और बहुत सारे मुकाबले खेले भी है तो उनके उपर भी हम लोग बात करेंगे दोनों टीमों में बहुत ही अच्छे अच्छे ओल्ड राउंड और अच्छे अच्छे बल्लिबाज आपको देखने को मिलेगा जो कि एक अच्छे केफटन भीजी का भी 24 कुछ ऐसे पिलेर है जिनका सेलेक्शन काफी कम है तो उनके उपर भी हम लोग जाएंगे ट्रेमफ पिलेर के उपर भी बात करेंगे जो हमें वन साइडेड वीन करवा सकता है तमाम चीजे देखेंगे लेकिन मेरे भाई आगर जदे आप इस मुकाबले को हमारे साथ खिलना चाहते हैं तो हमारे टेलीगराम चैनल को आपको जोईन करना बहुत ज़ादा ज़रूर है क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम जिस टीम से मैं खूद खिलता हूँ इनके अलाबे जियल का टीम पीच रिपोर्ट पिलिंग लेवन यानि की एक सांदार टीम बनाने में जितने चीजों की अब सकता होती है सारा कुछ टेलीगराम पर ही प्रवाइड करता हूँ तो आपको जोईन करना किस परकार है जी है मेर भाई वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक होगा या पर वीडियो के फर्स्ट कोमेंट जी वहाँ पर लिंक होगा बुलू कलर में सौरब समाजीक चावडासी उसी पर किलिक यानि टच करोगे तो सीधे हमारे टेलीकराम चैनल 55.9 के सब्सक्राइबर बाले पर आओगे बिल्गुल फिरी में हर मेच का टीम वगेरा अपडेड जील टीम हर कुछ लेकर जाओगे तो मेरे बाले सबसे पहले हम लोग बात करेंगे यहाँ पर दोनों टीमों के कौन-कौन से बिस्टाइबर बी ए ए एन के टीम की तरफ से इतने सारे पिलियर इनका बिकेट कीपर होगा एश शुकूर नाम का तो वो यह एगारा पिलियर जो है ना टी-टेन खिलने का अनभावर सबका देखोगरी को ठीक ठाक है यहने आप समझ रहो यहाँ से बिकेट कीपर एक होगा एगारा तुम्हें पिक नहीं कर सकता तो यहाँ से इसी में से आपको पिक करना होगा बहुत जादा इंपोर्टेंट हो वोनाच यह BAN के टीम का यह 11 पिलियर आप 11 में से कौन बेस्ट है कितने नमर प्याएंगे हर बर्दे को T10 है लाइन अप चेंज होते रहता है एक्सपेरिमेंट भी होता है बेटिंग पे तो वो फाइनल जो आएगा मैं आपको अपडेट करूँगा टेलीगराम पे इनके लाब दोस्तों दूसरे टीम का देखा जटा टी आरे का तो यहां से इतने सारे पिलियर का खिलने का अनभवावा बाकि अन्ने के ऊपर जाने की बिल्कुल भी जcely जरूरत नहीं है तो दोस्तों यहाँ पर टोटल करियर के बात की जाए ताही दोखी की बात के 99 रन बनाए अपने किर्केट करियर पर जहाँ पर 8 विकेट भी लेगे थोड़ा सा कम ये गिन बाजी करता है ये शकूर की बात के 330 रन बनाए थोड़ा नीचे बल्ले बाजी करता है इम प्रसन्ना की बात के 79 रन के साथ 17 विक्टे भी लेगे आई हुसेन ये कमाल का पिलियर रुमानिया का इंटरनेशनल टीम का पिलियर है 566 रन 24 विक्टे इन साजिद की बात की जाए 224 रन अपनी किर्केट करियर पे बनाए है इम अनिक की बात की जाए 105 रन जहां पर 7 विक्ट भी लेगे के रन अतुंगा 277 रन ओपन ये करना चे इस हाई यहां पर 31 रन के साथ 3 विक्ट लेगे ये अबदूल की बात के आकरमग बले बाजी करता है नीचे आकर 141 रन बनाए 8 विक्ट लेगे इनके अलावे बीटी की बात की जाए 17 रन जहां पर देखा जाते एक बनिया गेन बाजी बले बाजी इनको उतना आता नहीं है तो किर्केट करियर पे इनों नो विक्ट भी लेगे इनके लब इस मदूमल की बात के एक बिकेट अपने किर्केट करियर पे लेगे जादा कुछ खास रहा नहीं अगले टीम का तरफ से देखोगे तो भी बनसल ने यहाँ पर 161 रन बनाए किर्केट करियर पे दो बिक्टे अभी स्कोर काट के जरी है भी हम लोग समझेंगे टेंसन मतलो इस की सोर की बात के 154 रन किर्केट करियर बनाए आर घानी यहाँ पर 165 रन एक बिक्टे यह अपारी 144 रन तीन बिकेट भी लेगे आर लीबर यह थोड़ा सा ठीक ठाग गेन बाज आए और यहाँ पर इन्होंने 5 विकेट ले गए थे टोटल अपनी करिकेट करियर पर के पांडिया ज्यादा अनुबावाई ने इशुनार यहाँ से 75 रन खेलने का अनुबाव जरूर है आई वारसी की बात के यह इंपोर्टिया रहेगा किरकेट करियर पे 129 विकेट भी इनके नाम है बाकी यहाँ से देख सकते भी सरमा 190 रन के सांसा 5 विकेट भी इनके नाम है तो इस परकार सा इसकुमार पार्ट टा टीम का हिस्सा नहीं है तो केरन तुगा ने 43 मातर 18 गेंदों पे मेरे बाई 4,4,3 जबरदस छक्के की मदद से इस नावाजबू टीम का हिस्सा ने ए अलीन होगा अबदूल अलीम नाम से होगा यह यहाँ से इन्होंने बढ़िया यहाँ से किया और इन्होंने 34 का योगदा ज़्यादा मुकामिल अईजाज हुचे हैं सबसे बेस्ट पिलियर इंटरनेशनल रुमानिया का इनको बलेबाजी मिला नहीं ए सकूर कोई बलेबाजी नहीं मिला ति इस परकार से इनका रहा था इनके लाब है टी आरे की टीम की तरब से देखोगे ए अपारी दो बिक्टे लेके दो उभर में डाल कर एम बनसल ने ठीक ठाक गिनबाजी की विकेट लेज गए लेकिन अपारी से इन्होंने अच्छी गिनबाजी की आर लीवर की बाद कीज़े यहां से दो उभर में तेती से रहन अपना लीवर यहां से खराब कर लिया अच्छा काजा पिटाई पड़ी मदवानी एकी उभर डाला इनके लब एंग हिंगरोवानी की बाद के एक उभर डाला दस रहन देकर एक बिक्टे लेगे अब इनकी बल्ले बाजी देखी जाए तो बल्ले बाजी में आँसे एअपारी उपन आया छे गिंदों पे बारा रन यहां से बनाए और देखोगे एक चौके एक छटके की मदद से बागी पी सुनार एक रन मार कर आउंट होगे एक मल्यन की बाद के आठी रन आर लीबर यहां से तेरा एक चौके एक छके गेनबाजी भी कर रहा है इंपोर्टेन रहेगा सामने वाले टीम के तलब से एक प्रसना ने दो भर में 22 रन देकर एक बिकेट यहां से ले गए और इन्होंने काफी अच्छी गेनबाजी के कमाल का गेनबाजा बाई इनके लाब एक अलिम की बात के चार बिक्ट साथ में ताबर तोड़ बल्ले बाजी यहां से इम बंशल यहां से इम मसहल यहां से उपन आया था यह शकूर के साथ इनका भले बाजी यहां उपन नीचे होते रहता है तो ज़्यादा खास है यह 2022 का यहां से आपको मिलेगा तो मैरे भाई चले यहां पर कॉंबिनेशन की जरीए समझते हैं लेकिन इससे पहले अग जैदि हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं कियो मेरे भाई तो जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लो क्योंकि ड्रीम 11 से रिलेटेड कोई भी अपडेट आता है मैं सबसे पहले इंफोर्मेशन देता हूं इनके अलावे कुछ जनकारी लेना हो इस्टापे भी मेसेज कर सकते हूं वीसी की सीटेब के ऊपर भी जा सकते हूं लेकिन इनका भले बाजी काफी नीचे रहा तो मैंस अपर भी जा सकता हूं इन बातों को धियां रखना है इन साज्जित की बात कर ठीक ठाक है लेकिन यहां से के रहना तूंगा सबसे बढ़ियां हाड इंट है बागी के बारे में भी मैंने बताया हूँ लेकिन यह बढ़ियां है वह से पाट्टाम गेन बाज का पी सुनार भी आपको उपन करते हुए इस इन साजीद भी आपको टोप ओडर पर बले बाजी करते हुए नेजर आएंगे लेकिन वही बाली बात है कि ज़्यादा खास रिकोर्ड है इस हायर भी यहां से खिलते हुए इनके पास भी इन बवाई इन इस मेच में ओल्डर काफी यहां से नजर आएगा इन के लाई वी टी की बात की जाए और भी अन्य है यहां से जो कि आप अपने पिंग टीम पे एम बन सल अब इनको मैं ड्रोप नहीं कर सकते हैं वंसे लास्ट थोड़ा नीचे बल्लेबाजी भी आ रही है एक्सपेरीमेंट भी हो रहा था अ sólo एक्सपेरीमेंट ना हुआ... ये टोप ओडर बले बाजी क्या तीन से बेतर के प्रण वाज कोई होना नहीं चाहिए नेशनल टीम का बेस्ट पिलियर माना जाता है बिसिकलि ये मनीक के उपर जा सकते हैं लेकिन अबदूर कमाल का बले बाज है सांत्मगेन बाजी भी कमाल का करता है तो मैं इनी के उपर फिलाल गया हूँ तो मेरे भाई फिलाल के लिए ये टीम सेफ करकर रखो इसमें जो भी चेंज होगा आपको अपडेट कर दिया जाएगा अपने टेलीक्राम चैनल टोमेस्टीक पिलिंग 11 पे तौसा करते है भगवान की किरपा से हम लोगों का रिजल्ट अच्छा जाए